Hello friends, welcome to Exam Topper. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम static gk के इंपॉर्टेंट टॉप थर्टी एमसीक्यू डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये static gk की सीरीज़ का पार्ट थर्टी टू है। static gk से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं जो कि आपके आने वाले railway Ntpc, group D, Ssc, CGL, CHSL, MTS bank और आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है या आप कोई सभी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे। ये क्वेश्चन और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं और बार बार रिपीट होते हैं। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो तक ज़रूर देखिएगा और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। static gk का थर्टी टू वीडियो है, तो आइए शुरू करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जवाहर ताप्ती निम्न में से किसकी प्रजाति है? तो दोस्तों वह है कपास की, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लक्षद्वीप समूह के द्वीपों की उत्पत्ति निम्न में से किस प्रकार हुई? तो दोस्तों वह हुई है प्रवाल उत्पत्ति के रूप में, ठीक है। हमारा थर्ड क्वेश्चन है दोस्तों, अमन, ओस तथा बोरो निम्न में से किस फसल से संबंधित है? तो दोस्तों वह रिलेटेड है धान यानी चावल से, ठीक है। Aus, Boro are rice variety, rice is usually sown through is, ठीक है। हमारा फोर्थ क्वेश्चन है दोस्तों, पटाना घास के मैदान निम्न में से किस देश में पाए जाते हैं? तो दोस्तों वह पाए जाते हैं श्रीलंका में, ठीक है। श्रीलंका की बात कर रहे हैं तो बात करते हैं कैपिटल की। तो दोस्तों कैपिटल है कोलंबो। लैंग्वेज है यहाँ की सिंहला और तमिल। राष्ट्रपति कौन है? गोतबया राजपक्षे। इसके अलावा दोस्तों जो करेंसी है यहाँ की वह है श्रीलंकाई रुपया, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ओब नदी गिरती है, बताइए कहाँ पे गिरती है? तो वह गिरती है आर्कटिक सागर में, ठीक है। दोस्तों ओब नदी जो है या फिर ओबी नदी, ये दोस्तों उत्तरी एशिया के पश्चिमी साइबेरिया क्षेत्र की एक नदी है और दुनिया की सातवीं सबसे लंबी नदी है। इसके अलावा दोस्तों पेनिसेप नदी और लेना जो नदी है उसके साथ ये आर्कटिक सागर में बहने वाली तीसरी महान साइबेरिया नदी मानी जाती है। ओके, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अवतारवाद का प्रथम उल्लेख किस ग्रंथ से मिलता है? तो दोस्तों वह क्या है? भगवत गीता में, ठीक है। भगवत गीता जो है दोस्तों महा जो महाभारत है, महाभारत के भीष्म पर्व का अंश है और सर्वप्रथम जो भगवत गीता है उसमें अवतारवाद का उल्लेख मिलता है। इसके अलावा इसमें जो है कृष्ण को विष्णु का अवतार कहा गया है और भगवत गीता या गीता का भारतीय विचारधारा के इतिहास में लोकप्रियता की दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्थान है, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व का प्रथम कृत्रिम उपग्रह का नाम क्या है? तो दोस्तों वह है स्पुतनिक वन, ठीक है। स्पुतनिक वन जो है दोस्तों विश्व का प्रथम कृत्रिम उपग्रह था जो चार अक्टूबर नाइनटीन फिफ्टी सेवन को सोवियत यूनियन द्वारा कजाकिस्तान के बैकोनूर अंतरिक्ष तट से छोड़ा गया था। ओके, और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो Exam Topper को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में हिजरी संवत यानी मुस्लिम संवत कौन शासक ने लागू किया था? तो दोस्तों उनका नाम क्या है? वह है शाहजहाँ। इनके द्वारा दोस्तों क्या है, भारत में हिजरी संवत शासक क्या किया था, इन्होंने लागू किया था। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, घंटा मर्दाला लोक नृत्य निम्न में से किस राज्य से संबंधित है? तो दोस्तों वह किससे रिलेटेड है बताइए? आंध्र प्रदेश से, ठीक है। बात करें अगर आंध्र प्रदेश की तो आंध्र प्रदेश की कैपिटल है दोस्तों अमरावती, गवर्नर है यहाँ के विश्वभूषण हरिचंदन। सीएम की अगर बात करें तो दोस्तों उनका नाम है वाई एस जगनमोहन रेड्डी। इसके अलावा जो लैंग्वेज है यहाँ की दोस्तों वह है तेलुगु और इस राज्य का गठन हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। इसके अलावा दोस्तों क्षेत्रफल के अनुसार जो है, सॉरी क्षेत्र के अनुसार ये भारत का चौथा सबसे बड़ा और जनसंख्या की दृष्टि से आठवां सबसे बड़ा राज्य है। और ऐतिहासिक रूप से दोस्तों इसे जो है धान का कटोरा कहा जाता है। इस राज्य में जो है दोस्तों दो प्रमुख नदियां हैं, कौन-कौन सी? गोदावरी और कृष्णा। नृत्य आप जानते ही हैं, वह है कुचिपुड़ी। ओके दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, छड़ी मुबारक का संबंध किस धार्मिक यात्रा से है? तो दोस्तों वह है अमरनाथ यात्रा से रिलेटेड, ठीक है। बात करें दोस्तों अगर छड़ी मुबारक की तो छड़ी मुबारक जो है दोस्तों इसकी रस्म चांदी की एक छड़ी से जुड़ी है और ऐसा विश्वास किया जाता है कि इस छड़ी में जो है भगवान शिव की अलौकिक शक्तियां निहित हैं, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय दलहन शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों वहाँ वह कहाँ पे है? वह है कानपुर में, ठीक है। भारतीय दलहन शोध अनुसंधान जो है दोस्तों संपादन भारत, भारत सरकार के अधीन सन्निहित संस्थान है और ये कहाँ पे स्थापित किया गया है? कानपुर में। इसकी स्थापना की बात करें तो दोस्तों 1983 में इसकी स्थापना की गई थी। मुख्यालय कहाँ पे है? कानपुर में, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, परितंत्र किससे मिलकर बना होता है? तो वह है दोस्तों जैविक और अजैविक कारकों से, ठीक है। परितंत्र या फिर इकोसिस्टम, ये दोस्तों पारिस्थितिकी तंत्र एक क्या है, प्राकृतिक इकाई है जिसमें एक क्षेत्र विशेष के सभी जीवधारी यानी कि पौधे, जानवर और अणुजीव शामिल हैं, जो कि दोस्तों अपने अजैव पर्यावरण के साथ अंतरक्रिया करके एक संपूर्ण जैविक इकाई बनाते हैं। और इस प्रकार जो है परितंत्र अन्यान्योश्रित अवयवों की एक इकाई है जो एक आवास को बांटते हैं। ओके दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से किस नाट्य ग्रंथ की रचना महाकवि कालिदास द्वारा नहीं की गई है? यहाँ पे दोस्तों नहीं पूछ रहा है किसके द्वारा, जो कालिदास है उनके द्वारा नहीं की गई है रचना, तो दोस्तों वह क्या है? वह है स्वप्रवास वदतम, ठीक है। इसके अलावा मालविकाग्नि मित्रम, विक्रमोर्वशीयम, अभिज्ञान शाकुंतलम, ये दोस्तों इसकी रचना किसके द्वारा की गई है? कालिदास द्वारा, याद रखिएगा।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रतिष्ठित टेम्पलटन पुरस्कार विजेता पहला भारतीय कौन है? तो दोस्तों उनका नाम है मदर टेरेसा। ठीक है, टेम्पलटन पुरस्कार जो है दोस्तों प्रतिवर्ष टेम्पलटन फाउंडेशन द्वारा दिया जाने वाला एक पुरस्कार है। इसकी शुरुआत की बात करें तो 1973 में इसकी शुरुआत हुई थी और ये किसी ऐसे जीवित व्यक्ति को दिया जाता है जिसने अध्यात्म के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया हो। याद रखिएगा। और दोस्तों ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप सभी जानते हैं sharing is the best way of learning, तो शेयर ज़रूर करें। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, राजयोग, कर्मयोग और ज्ञान योग पुस्तक किसने लिखी है? तो दोस्तों वह है स्वामी विवेकानंद। इनके द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है? राजयोग, कर्मयोग और ज्ञान योग। याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के शेक्सपियर के उपनाम से विख्यात महाकवि कालिदास के नाट्य ग्रंथों के नांदी पाठ से उनके किस धर्म से संबंधित होने का प्रमाण मिलता है? तो दोस्तों वह है शैव। ठीक है, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा मानव निर्मित धान्य है जो प्रकृति में नहीं पाया जाता? तो दोस्तों उसका नाम क्या है? वह है ट्रिटिकेल। ठीक है, Triticale is a hybrid of wheat and rye, first bred in laboratories during the late 19th century in Scotland and Germany. याद रखिएगा दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से किस देश की तटरेखा विश्व में सबसे अधिक लंबी है? तो दोस्तों वह है कनाडा की। ठीक है, कनाडा की जो तटरेखा है सबसे लंबी है, जिसकी लंबाई की अगर बात करें तो दोस्तों दो लाख दो हज़ार अस्सी किलोमीटर है। और दोस्तों कनाडा जो है उत्तरी अमेरिका का एक देश है। ये दोस्तों क्या है, महाद्वीप के उत्तरी भाग में स्थित है, जो अटलांटिक से प्रशांत महासागर तक और उत्तर में आर्कटिक महासागर तक फैला हुआ है। ओके दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सबसे अच्छा ऊन पश्मीना होता है, इसे यह किससे प्राप्त किया जाता है? तो दोस्तों वह प्राप्त किया जाता है बकरियों से। ठीक है, यानी कि बकरी से। पश्मीना या कश्मीरी ऊन जो है लेह लद्दाख के चांगथांग क्षेत्र और जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश के पहाड़ियों में पाए जाने वाले पश्मीना नस्ल की बकरियों से मिलती है। ओके दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दस हज़ार धुआरों की घाटी कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों वह है अलास्का में। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज निम्नलिखित में से कौन सा है? तो आप सभी जानते होंगे दोस्तों, वह है मुंबई स्टॉक एक्सचेंज। याद रखिएगा। और दोस्तों ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस और क्वेश्चन के लिए Exam Topper को आप अपने दोस्तों के साथ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हर सोशल साइट्स पेज पे कीजिए ताकि आपके साथ साथ दूसरों की भी हेल्प हो सके, तो दूसरों की भी हेल्प कीजिए दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, दरोगाजी निम्न में से किसकी प्रजाति है? तो दोस्तों वह है बेल की। याद रखिएगा।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सा हवाई अड्डा सार्क एंट्री पोर्ट के रूप में कार्य करेगा? तो दोस्तों वह है नई दिल्ली। ठीक है, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, किस राज्य में पास्को परियोजना स्थापित की जा रही है? तो दोस्तों वह कौन सा राज्य है? उसका नाम है उड़ीसा। ठीक है, उड़ीसा की अगर कैपिटल की बात की जाए तो दोस्तों वह है भुवनेश्वर। गवर्नर है यहाँ के गणेशी लाल। सीएम की बात करूँ तो दोस्तों उनका नाम है नवीन पटनायक। इस राज्य की जो लैंग्वेज है ऑफिशियल वह है दोस्तों ओडिया। और इस राज्य का गठन हुआ था एक अप्रैल 1936 को। क्षेत्रफल के अनुसार जो है उड़ीसा भारत का नौवां और जनसंख्या के हिसाब से जो है दोस्तों ग्यारहवां सबसे बड़ा राज्य है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो प्रमुख लोकप्रिय स्थल है वह है पुरी, कोणार्क सूर्य मंदिर और भुवनेश्वर। और दोस्तों ये जो है भारत का सुनहरा त्रिकोण कहलाते हैं। ठीक है, पूर्वी भारत का सुनहरा त्रिकोण। नृत्य है दोस्तों उड़ीसा का उड़ीसी, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, समुद्री तेल रिसाव का नवीनतम जैव उपचार तकनीक कौन सी है? तो दोस्तों वह है उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है दोस्तों, हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, काली सिंध, सिप्ता, पार्वती और बनास आदि निम्नलिखित में से किस नदी की सहायक नदियां हैं? तो दोस्तों वह है चंबल की। ठीक है, चंबल नदी जो है दोस्तों मध्य भारत में यमुना नदी की सहायक नदी है और ये नदी दोस्तों जानापाव पर्वत यानी कि पाचोमाइट महू से निकलती है। इसका जो प्राचीन नाम है दोस्तों वह है चरमवाती, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बहुचर्चित उपन्यास एवरेस्ट होटल के लेखक कौन है? तो दोस्तों वह है एलन सिएली। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मुबैयान नामक प्रसिद्ध पद्य शैली का जन्मदाता कौन है? तो दोस्तों वह है बाबर। ठीक है, हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, मतदाताओं का पंजीकरण निम्न में से किसका उत्तरदायित्व है? तो दोस्तों वह है निर्वाचन आयोग का। ठीक है, निर्वाचन आयोग की अगर बात करें तो दोस्तों भारत निर्वाचन आयोग जो है एक स्वायत्त और अर्धन्यायिक संस्थान है जिसका गठन भारत में स्वतंत्र और निष्पक्ष रूप से विभिन्न से भारत के प्रतिनिधिक संस्थानों में प्रतिनिधि चुनने के लिए किया गया था। ओके दोस्तों, हमारा लास्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, पीपल मीटर क्या है? तो दोस्तों वह है टीआरपी गणना संबंधी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण। ठीक है दोस्तों, चैनलों की रेटिंग जानने के लिए जो है चंद बड़े शहरों में एक खास तरह की डिवाइस कुछ चुनिंदा जगहों पर लगाई जाती है। इस डिवाइस को क्या कहा जाता है? पीपल मीटर, याद रखिएगा। तो दोस्तों ये थे static gk के important top thirty MCQ most important question. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर ज़रूर करें और Exam Topper को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच दोस्तों।